नमस्कार। आज इस वीडियो में हाल के घटनाक्रमों पर सोशल मीडिया में आपको क्या-क्या दिखाया गया, बताया गया, समझाया गया और कैसे बरगलाया गया, इस पर बात होगी, इसलिए वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा। देश की राजधानी दिल्ली में तापमान, जी हां, असली वाला ही, मतलब मौसम वाला ही, सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाला है। ये खबरें छपने लगी हैं और राजनीति का तापमान तो पूछिए ही मत, और सोशल मीडिया का तापमान तो उससे भी कुछ गुना आगे। सुबह से सोशल मीडिया में कांग्रेस में सेंध मारी, डूबता जहाज, विचारधारा गई तेल लेने और केजरीवाल की आत्मा सब देख रही है टाइप के मीम और ताने वायरल हो रहे हैं। इन नेताओं का कोई दीन ईमान नहीं है वाली गुर्राहट भी है। क्यों भाई, वजह है ये तीन चेहरे, Gaurav Vallabh, vijender singh, sanjay nirupam, क्योंकि ये तीनों ही नाम अब भूतपूर्व कांग्रेस नेता हो गए हैं। Gaurav Vallabh, जिन्हें आपने टीवी की सैकड़ों डिबेट्स में देखा होगा, इनफैक्ट टीवी का इनसाइड आपको बताऊं तो चैनल्स में डिबेट करने वाले एंकर्स और प्रोड्यूसर्स को बड़ा चाव रहता था इस बात का कि अगर बीजेपी से संबित पात्रा आ रहे हैं तो फिर कांग्रेस से डिबेट में Gaurav Vallabh आ जाए, पैनल बढ़िया हो जाएगा। वजह ऑब्वियस है।
आप पांच ट्रिलियन की बात कर रहे हो, बताओ पांच ट्रिलियन में कितने जीरो?
बत, बताता हूं, बताता हूं, आप सुनो।
आज बताओ एबीपी न्यूज के दर्शकों को संबित पात्रा जी का ज्ञान, पांच ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं?
अरे सुनो, सुनो ना, ठीक चलिए, आपने सवाल पूछा ना, आपने सवाल पूछा, जवाब देता हूं ना।
मैं जवाब, मैं आपको
तो ये मसला उन दिनों काफी वायरल था और आज मीम वायरल है कि Gaurav Vallabh ने जिन तर्कों पर संबित पात्रा और बीजेपी को घेरा था, अब वही तर्क वो भूल गए हैं।
एमए इन पॉलिटिकल साइंस कहाँ है प्रधानमंत्री की?
एमए इन पॉलिटिकल साइंस बड़ा, पीछे से आलू आगे से सोना, एमए इन पॉलिटिकल साइंस।
झूठ बोल के यहाँ पे लोगों को बरगला रहे हैं। दसवीं पास, जो दसवीं नहीं था उसको एजुकेशन मिनिस्टर बना दिया, जो दसवीं पास नहीं है। शर्म नहीं आई आपको? डूब के मर जाना चाहिए था उस दिन जब दसवीं पास नहीं को आपने एजुकेशन मिनिस्टर बना दिया।
नहीं नहीं, किसको, किसको बना दिया, किसको बना दिया, किसको बनाया, कौन है, कौन नहीं है?
फिर छोड़िए, दसवीं पास जो नहीं है उसको, अरे आप देख ले।
तो Gaurav Vallabh भी 400 पार वाली टीम में शामिल हो गए हैं। बीजेपी के महासचिव विनोद तावड़े ने उन्हें पार्टी में शामिल कराया। इससे पहले उन्होंने अपनी रुखसती की सूचना एक्स पर पोस्ट की, जिसमें बोल्ड बिग लेटर्स में लिखा कि मैं सनातन विरोधी नारे नहीं लगा सकता। जी, सनातन विरोधी, यानी जिस टोन में इस्तीफा खड़गे साहब को भेजा गया उसमें क्लियर कट बीजेपी का तड़का है और सनातन विरोधी जैसे शब्दों का प्रयोग करते ही आप एक साइड चुन लेते हैं और देश के बड़े तबके को एक मैसेज दे देते हैं कि ये सनातन विरोधी इन दिनों, आप समझ लीजिए, मतलब एक ये एक ऐसा दिव्य अस्त्र है जो आपके पुराने सारे लेखे जोखे को खत्म कर देता है। यानी सनातन विरोधी के आगे Gaurav Vallabh जी द्वारा मांगी गई मोदी जी और स्मृति जी की डिग्री, 5 ट्रिलियन के जीरो, रोजगार, गरीबी और किसानी के आंकड़े सब स्वाहा हो गए, क्योंकि सनातन का नाम और चर्चा इन दिनों सनातन शब्द और सनातन कॉन्सेप्ट की असल स्वरूप और परिभाषा के लिए नहीं, बल्कि अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल ग्रोथ के लिए, अवसरवादिता के लिए सूट करता है और उसी आधार पर हो रहा है।
लगभग वही हाल बॉक्सर विजेंद्र का भी है, जो भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ मूछों पर ताव दे रहे थे, पोस्टर बॉय बने फिर रहे थे। अब वो अपनी सोच बदलने का कारण न्यूज़ 24 को ये बता रहे थे।
तक ये कहा जा रहा था कि आप राहुल गांधी का कल वीडियो रिट्वीट कर रहे थे जिसमें मोदी जी का मजाक उड़ाया जा रहा था। अब सवाल उठ रहा है कि बॉक्सर का मन बदला क्यों 24 घंटे में?
वो कहते फिर मैं सो गया उसके बाद, फिर मैं एकदम उठा तो मेरे को लगा कि नहीं यार आप गलत कर रहे हैं, आप गलत प्लेटफॉर्म पे हो, तो आप भारतीय जनता पार्टी में आइए।
तो Gaurav Vallabh और विजेंद्र को लेकर सोशल मीडिया पर ऐसा कहर ढाया हुआ है जैसे पता नहीं कांग्रेस को कितना बड़ा झटका लग गया है। तो इस बात पर राहत इंदौरी साहब का एक शेर याद आ गया, तू भी फलों का दावेदार निकल आया, बेटा पहले पेड़ लगाना पड़ता है। बस वही बात है जी, बीज बोया पेड़ उगा क्या, और फिर फल की भूख तो सभी को है। सवाल यह है कि क्या Gaurav Vallabh मास लीडर हैं? क्या जो चुनाव लड़ने के मौके उन्हें मिले उसमें वो जनता से चुनकर आ पाए? क्या विजेंद्र अपनी इमेज और अपने चेहरे और अपने प्रोफाइल पर चुनाव जीत पाए? नहीं। चलिए चुनाव नहीं भी जीते तो उससे आगे सिवाय एक चेहरा होने के पार्टी को, संगठन को किसी रूप में मजबूत कर पाए? नहीं। उनके चले जाने से कांग्रेस जो ऑलरेडी अपने खराब दौर से गुजर रही है, तो क्या कांग्रेस को ज्यादा नुकसान हो जाएगा? शायद कुछ नहीं। और बीजेपी को क्या मिलेगा? शायद कुछ खास नहीं, सिवाय परसेप्शन के कि बीजेपी में आने के लिए कांग्रेस के नेता कितने उतावले हैं।
पार्टी ने Gaurav Vallabh को हैसियत से ज्यादा दिया था, दो दो जगह से चुनाव लड़ाया, तब Gaurav Vallabh ने पार्टी क्यों नहीं छोड़ी? तब पार्टी की नीतियों की क्यों आलोचना नहीं की? केंद्रीय समिति में उनको सलाहकार की भूमिका में रखा गया, तब उन्होंने पार्टी क्यों नहीं छोड़ी? तब पार्टी की नीतियों की आलोचना क्यों नहीं की? अब लोकसभा के चुनाव हैं, भारतीय जनता पार्टी के कहने से आप पार्टी छोड़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी से आपकी डील क्या हुई है, आपको ये भी राष्ट्र को बताना होगा।
अब यहां से आता है दूसरा पॉइंट कि नेता जो वजह सार्वजनिक रूप से बताकर कांग्रेस छोड़ रहे हैं, क्या सिर्फ वही असली वजह है? तो देखिए ऐसा भी नहीं है। अब राजनीति वो है जो कि आजादी के दौर में नहीं थी। उस समय तो आजादी मकसद था, देश की आजादी, फिर अपना सपनों का भारत बनाना, ये मकसद था। लेकिन अब सपना है सत्ता, साम दाम दंड भेद, सपना है पावर, सपना है करियर, अवसर, भविष्य, कहीं पहुंचने के लिए कहीं से निकलने की दौड़। और यही इस वक्त हो रहा है। राजनीतिक दल अब कॉर्पोरेट स्टाइल में काम कर रहे हैं। वहां अब जो दल हैं वो नेता जो उसमें कार्यरत हैं वो देश सेवा और समाज सेवा के लिए नहीं बल्कि जॉब पर है। वैसे ही जॉब जैसे आप या हम किसी ऑफिस में जाते हैं, जब लगा कि करियर में इस संस्थान में अब अच्छे अवसर नहीं मिल रहे, प्रमोशन नहीं हो रहा, सैलरी नहीं बढ़ रही या कद नहीं बढ़ रहा, तो लोग दूसरे संस्थान का रुख करते हैं। वही ट्रेंड अब राजनीतिक दलों में भी हो गया है और इसीलिए इस नजरिए से बीजेपी इस वक्त सबसे सुनहरे दौर में है और बाकी दल खासकर कांग्रेस में सिर्फ विचारधारा के तले नेताओं को रोकना अब संभव नहीं।
इस विषय पर आप मेरा ये पुराना वीडियो जरूर देखिएगा, क्योंकि मैंने कहा था कि सिर्फ त्रिवेदी ही बचेगा। क्यों कहा था, वीडियो देखिएगा। और इन्हीं पॉलिटिकल एम्बिशंस के आगे आपको ज्योतिरादित्य सिंधिया हो, मिलिंद देवड़ा हो, हेमंत बिस्व शर्मा हो, ashokchavan हो, बाबा सिद्दीकी हो या फिर sanjay nirupam, बेचैनी के आधार पर इसमें आप सचिन पायलट का नाम भी जोड़ लीजिए, कोई भी पार्टी के साथ चिपक कर अपने अगले 10 साल इंतजार में, मतलब अगर 10 साल कांग्रेस सत्ता से फिर बाहर है तो अपनी बारी के इंतजार में कोई नहीं रहना चाहता। नतीजा अप्रैल के इस महीने में, जबकि वसंत की विदाई का वक्त है, ये वसंत बीतते बीतते कांग्रेस में पतझड़ का मौसम शुरू हो गया है। अब सवाल यहां से और आगे का है कि कांग्रेस समेत बाकी विपक्ष इस वक्त कहां खड़ा है। सिर्फ इंडिया अलायंस बना लेने से और कुछ प्रेस रिलीज जारी कर देने से या रामलीला मैदान में केजरीवाल के समर्थन में एक आवाज बुलंद कर लेने से क्या सब ठीक हो जाएगा या आप मैदान में टक्कर देने लायक हो जाएंगे? पीएम मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, कैबिनेट के बाकी मिनिस्टर्स एक एक दिन में कई कई बड़ी रैलियां और रोड शोज कर रहे हैं, ताबड़तोड़ बयान है उनके, इंटरव्यूज हैं, सोशल मीडिया प्रेजेंस है, लेकिन विपक्ष के नेताओं में एक अजीब सी मुर्दा शांति छाई हुई है। एक ऐसी मुर्दा शांति जो ये बताती है कि आपने पहले ही हार मान ली है और बीजेपी को क्लीन स्वीप करने के लिए आपने छोड़ दिया है। इलेक्टोरल बॉन्ड जैसे मुद्दे को आप चुनावी मुद्दा नहीं बना पा रहे, तो ये कमी सिर्फ आपकी है। मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताया था कि कैसे अन्ना आंदोलन का पूरा इफेक्ट पीएम मोदी ने अपने इलेक्शन कैंपेन के लिए प्रयोग किया और भ्रष्टाचार के मुद्दे पर यूपीए सरकार चली गई। लेकिन आज के वक्त में वो मुद्दा जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को असंवैधानिक और अनैतिक कह दिया, उसे आप जनता की अदालत तक नहीं ले जा पा रहे हैं, उसे मुद्दा नहीं बना पा रहे हैं। और सारा रोना किस बात का? अकाउंट फ्रीज हो गए, मैच फिक्स है, सेम लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। तो आज आप अपने गिरेबान में झांकिए और बताइए कि दो सांसदों वाली बीजेपी के पास भी 300 पार जाने तक के सफर के बीच में कितना चंदा रहा होगा, कितना पैसा रहा होगा, कितनी ताकत रही होगी। उस दौर में जो ताकत कांग्रेस के पास थी वो आज, या फिर मैं कहूं उससे भी ज्यादा ताकत इनफैक्ट आज बीजेपी के पास है। लेकिन विपक्ष के नेता तो संघर्ष तक करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। अरे हारना भी है तो कम से कम लड़कर तो हारिए। स्मृति ईरानी चुनाव हारकर भी अमेठी में डटी रही, ये क्रेडिट तो उनसे कोई नहीं ले सकता, कभी भी नहीं ले सकता। और आज भी वो वहां पर घर बनाकर वहां की वोटर बनकर उस क्षेत्र की हो गई हैं। तो ये उदाहरण आप पर क्यों नहीं लागू हो सकता है? हाल तो ये है कि आज की तारीख में ऑल्टरनेट मीडिया या यूट्यूब पर शायद विपक्ष से ज्यादा सरकार को घेरा जा रहा है और उनसे सवाल पूछे जा रहे हैं, लेकिन ऑपोजिशन बेअसर है। आएगा तो मोदी ही वाले नारों के बीच आज सवाल यह है कि मोदी जी अगर आएंगे तो 400 पार के साथ आएंगे या उससे कम में आएंगे? मतलब ये नैरेटिव है, यानी विपक्ष को टक्कर के लायक तक नहीं समझा जा रहा।
अब इसमें आप गोदी मीडिया वाली बातें कह लें, एजेंसी के दुरुपयोग वाली बातें कह लें, या फिर पैसे की ताकत की बात कर लें, लेकिन अगर आपने लड़ने से पहले ही हथियार डाल दिया, लड़ने से पहले ही मैदान छोड़ लिया, तो आपके ये तर्क भी खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे से ज्यादा कुछ नहीं है। इसलिए सोचने की जरूरत, हालांकि वक्त अब बचा नहीं है, विपक्ष को भी है। इस वीडियो में इतना ही। मुझे जरूर बताइएगा आज जो तीन पॉइंट्स इस वीडियो में मैंने आपके सामने रखे उस पर आप क्या सोचते हैं, आपका क्या विचार है। कमेंट्स में अपनी राय जरूर जाहिर करिएगा। राय शुमारी से, खुलकर बोलने से, अपने विचार सामने रखने से और दूसरे के विचार सुनने से लोकतंत्र मजबूत होता है। बहुत छोटी सी बातें हैं लेकिन काम की हैं। बहुत धन्यवाद। NEWS BEATZ को आप सपोर्ट कर सकते हैं आर्थिक रूप से, चैनल के मेंबर बन सकते हैं, चैनल को फाइनेंशियली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। बहुत धन्यवाद।